आए जानते हैं बल्या का खेमस बल्याही पूरी और आलू का सब्जी कैसे बनाते हैं सबसे पहले हम आटे में अजवाइन कलाउजी बेकिंग सोटा डाल लेंगे और आटा को गूत लेंगे मैं पहले से ही गूती हुए उसके बाद बारीक आलू और प्याज काट लेंगे इसमें आइट करने के लिए हल्दी पावडर तस्मीरी लाल मिर्च मिर्चा गरम मसाला है धनिया जीरा पावडर यह सब रख लेंगे आइए बनाना सुरू कर रहा है है सारा समागीरी मैं उखलब गर्ची कुई हूँ आइए जानते हैं कैसे बनाने के लिए सबसे पहले हम तेल डालेंगे उसके बाद लाल मिर्च टाल देंगे तब खाड़ा धुनिया डालेंगे अब इसमें हम आलू अब आलू को हम अच्छी तरह भूनेंगे अब आलू को हम ब्राउन होने तक भूने लेगे अब हम इसको घपकर नगा देंगे अब इसमें मसाला डालेंगे और आलू ब्राउन भूतिता है अब इसमें मसाला डालेंगे अल्दी पाउडर मेचा पाउडर मेचा पाउडर अब इसमें अपने स्वार्ड अनुसार नमक करें नाल दियें अब इसमें अच्छी परा मिला लें इतना सुखरिस कर शुगान का रहा है सबजी में मसाला भूना अगया अब इसमें हम तमाटर दालेंगे धनिया बत्ता है फोरा कस्तूरी मेथी डाल देंगे ताकि इसमें चेस्ट अच्छा आए अब इसमें हम पानी डालेंगे और शीता राइस को चलाएं इतना सुंदर कलर इसका आ चुका है अब इसको सुखने तब पकाएंगे तब तब के लिए इसको ढगते सबजी पकते हुए मेरा पंदरा मिनाट हो चुका है सबजी तयार आलू का ठड़ाई सबजी तयार राइस बन करेंगे सबजी उतार लेंगे अब इसको हम बॉल में निकाल लेंगे बहुत थी सुंदर टेस्टी सबजी बन कर तयार मेरा आलू का सबजी बन कर तयार देखने से तो लगड़ा है कि अचार है टेस्ट भी बहुत अच्छा है इसमें अब हम बाड़ी कटा हुआ दनिया पता डाल देंगे सबजी तयार मेरा सबजी बन कर तयार है इसको अब इधारा हटा दे रहे हैं अब चलते हैं बलिया ही पुली की ओड़ा सबसे पाले हम गैस ओन किया है अब इसमें हम तेल डालेंगे चानने के लिए आईए अब देखते हैं बलिया ही पुली कैसे बनाएं सबसे पहले हम आठे को रोल करेंगे इसको हम भाग में बांट लेंगे इसको अब लोई करेंगे थोड़ा बलने के लिए आठा भी रखेंगे ताकि चपके नहीं बलने इसको बड़ा लगा देने के बाद मेरा पूरी चपके गरने इसको बड़ा साइज में बेल लेंगे मेरा पूरी बल्या ही बेला चुका है अब इसको हम छानने के लिए कडाली में डालेंगे अब इसमें हम डालेंगे पूरी इतना सुंदर बल्या ही पूरी फूलड़ा रागा है वाह क्या बात है खाने में भी टेस्टी और बनाने में असान है बल्या ही पूरी बनकर तयार देखिए इसी तरह हम साड़े लोई को बेलेंगे अबेलने के बाद एक कड़के डाल कर छान लेंगे बल्या का फेमस बल्याही पूरी बनकर तयार और साथ में है आलू का फडाय पिष्टी सबजी आईई अब हम इसको आफ खाने के वर चलते हैं खाने के लिए मैं सारा डिस्ट सजा ली हूँ, दही, सबजी, जलेवी, अचार, अचार भी बिहार का फेमस है और यह तो बलिया का फेमस बलिया ही पूरी है, खाईएगा तो खाते रजाईएगा, खाकर देखिए, बहुत थी बढ़िया टेस्ट और खाने में भी मज़दार, खाईएगा तो अंगुलिया चाटते ही रह जाईएगा, बहुत ही अच्छा टेस्ट सबजी का दिख रहा है, पूरी ला जबाब है,